हिंदुत्ववादी मीडिया का परिचय देने से हिंदुस्तान के कई पत्रकारों को बड़ी मिर्ची लगती है। हम हिंदू भी, हिंदू ही सेकुलरिस्ट होता है। हिंदुस्तान में करीब 732 चैनल है और उसमें अब इसको आप योगायोग कहे या कुछ भी कहे, न्यूज चैनलों की संख्या 420 है। और केवल यही नहीं है, रावण का मंदिर जिस नोएडा में है वहीं पर सारे चैनलों का हेडक्वार्टर है। तो आप ऐसे मीडिया से क्या अपेक्षा कर सकते हैं? गांधी जी ने हरिजन शुरू किया था भारत में आने के बाद। जब भारत में नहीं थे तो दक्षिण अफ्रीका में भी उन्होंने भारत ओपिनियन नाम का अखबार चलाया था जो तीन भाषा में चलता था, हिंदी, इंग्लिश और मलयालम। भगत सिंह भी थे, लोकमान्य तिलक थे, सावरकर थे, तमाम कोई भी नाम ले लीजिए, किसी भी क्रांतिकारी का नाम लेंगे तो आपको पता चलेगा कि वो पत्रकार था। आजादी के आंदोलन में हिंदुस्तान को जगाने में, उसको जागृत करने में पत्रकारिता का बहुत बड़ा योगदान रहा है। इस कारण हिंदुस्तान में पत्रकारों के प्रति एक आस्था है, एक विश्वास है। उनको ऐसा लगता है कि हाँ, ये जो भी बोलेगा, टीवी वाला जो दिखाएगा वो सच है, पेपर वाला जो छापेगा वो सच है। इस विश्वास का गलत फायदा विदेशी शक्तियों ने उठाया और दुनिया में सौ से ज्यादा देश ऐसे हैं जिनमें विदेशी चैनलों को अनुमति नहीं है। करीब इतने ही देशों से ज्यादा ऐसे देश हैं जिन देशों में मीडिया में एक भी रुपया विदेशी निवेश अलाउड नहीं है। लेकिन हमारे यहां पर धीरे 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 पॉलिटिकल लॉबिंग में हमारी सरकारें वीक होती गई और नॉन न्यूज चैनल और न्यूज चैनल इस दो कैटेगरी हिंदुस्तान में है। कैसे है? मैं प्रूफ के साथ इस बात को आपके सामने रखता हूं, जो आपको हिंदुस्तान को इसलिए बतानी है क्योंकि हिंदुस्तान मीडिया पर आंख बंद करके भरोसा करता है और इसलिए हमको उसको समझाना है कि तू जो भी देख रहा है वो सच ही होगा ऐसा नहीं है, बल्कि गलत होने की संभावना ज्यादा है। और इसलिए हमको यह समझना चाहिए, जैसे विदेशों में और भारत में फर्क क्या है, पैसे कैसा आता है आप जानते होंगे, लेकिन मैं आपको रिमाइंड कराता हूं विषय के इस फ्लो में। जैसे भारत में तिरुपति देवस्थान है, उसके पास अतिरिक्त जब पैसा हो जाता है तो बैंक में रख सकता है, एफडी कर सकता है। शिरडी साई बाबा संस्थान है, सिद्धिविनायक है, इनके पास जब पैसा अतिरिक्त होता है तो एफडी कर सकता है। लेकिन यही बात यूरोप, अमेरिका जैसे देशों में जो चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन होती है उनके पास अगर अतिरिक्त पैसा हो जाए तो वो बैंकों के सिवा आगे बढ़कर शेयर मार्केट में भी लगा सकती है। और जो कैथोलिक चर्च जैसा बड़ा चर्च है, जो इस्लामिक बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन है, उन लोगों ने ऐसा पैसा शेयर मार्केट में लगाया है। अब चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन शेयर मार्केट में लगाए तो बहुत बड़ी चिंता का विषय नहीं है, लेकिन चिंता तब ज्यादा होती है जब ये पैसा मीडिया फंड में ही लगता है।
क्यों लगता है? क्योंकि मीडिया के द्वारा उनको एक माहौल उन उन देशों में बनना चाहिए। विदेश में, खास करके पश्चिमी देशों में, क्रिश्चियन देशों में, धर्म और वहां का व्यवसाय एक दूसरे को पूरक काम करता है। जो आज भारत में भी हम एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तौर पर जो फंड आजकल सब लोग दे रहे हैं, वहां पर भी ये फंड बहुत पहले से है, वो सब चर्च को जाता है और फिर चर्च उसके लिए और वो चर्च के लिए एक दूसरे को पूरक माहौल बनाता है। वो माहौल कैसा बनता है? तो मानो कि कोई अमेरिकन कंपनी भारत में आ रही है और अमेरिकन चर्च को यहां पर धर्म का प्रचार करना है और उसको यहां पर अपने प्रोडक्ट का प्रचार करना है, तो यहां पर एक मीडिया हाउस चाहिए। तो उस मीडिया हाउस में वो पैसा लगता है, जो कि धार्मिक संस्था डायरेक्ट भारत की मीडिया में पैसा नहीं लगा सकती, तो किसी फंड के द्वारा उसमें आता है। उसमें भी लिमिट होने के कारण बाकी का जो पैसा है वो पैसा जो एडवर्टाइजमेंट दिया जाता है, कोई भी फिल्म लीजिए और कोई भी टीवी सीरियल लीजिए, आपको ये ध्यान में आएगा कि उसमें सेकुलरिज्म जबरदस्ती परोसा जाएगा। उसके बाद उसको शांतिप्रिय समाज के लोगों को अच्छा दिखाया जाएगा और प्रयास करके कोई हिंदू इमेज का व्यक्ति, और आजकल बड़ा आसान है कि एक पटका डाल दो गले में, टीका लगा दो तो समझ में आता है कि ये कोई हिंदूवादी एक्टिविस्ट होगा, उसको बदनाम किया जाता है। जमीन पे ऐसा चित्र है क्या? ऐसा चित्र है क्या? उल्टा चित्र है, लेकिन ये चित्र टीवी सीरियलों में दिखाया जाता है जानबूझकर। आप कितने, आप कई लोग टीवी सीरियल जरूर देखते होंगे, नहीं तो आप गूगल पे जाके टाइप करिए, आपको ज्यादातर जो लड़का लड़की के प्रेम प्रकरण दिखाई देंगे उसमें अगर दो धर्मों के लोग हैं तो लड़का मुसलमान होगा। आप फिल्म लीजिए, तमाम नाम लिए जा सकते हैं, कई में तो पाकिस्तानी दिखाए जाते हैं जानबूझ के। क्यों? ये सब कुछ फंडेड होता है। आप लोगों को ये हिंदुस्तान को समझाने की आवश्यकता है। ये सब कुछ आप भी अपनी जगह पर कर सकते हैं, क्योंकि मीडिया का स्वरूप आने वाले दिनों में और बदलने वाला है। अब जैसे जैसे सोशल मीडिया, हालांकि बहुत कम प्रतिशत है, लेकिन सोशल मीडिया एटलीस्ट कहीं ना कहीं डूबते हुए व्यक्ति को पानी के ऊपर हाथ निकालने का तो कम से कम चांस देता है। अपनी आवाज विजल ब्लोअर का तो ब्लोअर का काम तो कम से कम कर सकता है, वो कर रहा है, उसको भी आपको बढ़ाना चाहिए। साथ साथ में लोकल केबल टीवी चैनल, ये कंसेप्ट अभी आजकल बढ़ रही है, लेकिन लोग उसको नहीं ले रहे। आप कोई और ले, चर्च की या मिशनरी लोगों की एक्टिविटी इसमें ज्यादा आगे होती है, तो आप लोग इसको शुरू करते हैं। उसको बहुत ज्यादा कमर्शियली वाइबल नहीं बनाया जा सकता, लेकिन उसका लॉसेस भी बहुत कम है और आजकल एफएम का क्रेज भी तुलना में काफी बड़ा है।